बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज एक और कमेंट आया है दोस्त का, वो वो पूछ रहा है तो हम देसी हो या असील मुर्गी हो या फैंसी हो, गर्मी में हम उसको कुड़क कर सकते हैं। तो आज सारी वीडियो इसी के ऊपर होगी। आप कर भी सकते हो और नहीं भी कर सकते, ठीक है भाई। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हो, तो मैं आपको बता दूं गर्मी में आप किस तरीके से मुर्गी को अंडों पे बिठा सकते हो। तो जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल को शेयर करें और चैनल को लाइक करें और अच्छे अच्छे कमेंट करें। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। एक आपको आसान में हल बताऊंगा, इसी में आप कर सकते हो। ऐसे में आप कुड़क कर सकते हो। अगर आपके पास बिल्कुल जो मिट्टी का खुड्डा होता है, जिसको दड़बा भी कहा जाता है, ठीक है भाई, अगर बिल्कुल वो मिट्टी का बना हुआ है तो वो बेहतर है। अगर आपके पास सीमेंट वाली ईंट से बना हुआ है तो वो आप उसी में मुर्गी को नहीं बिठा सकते। किस लिए नहीं बिठा सकते ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। अक्सर मुर्गी अंडों पे बैठती है, वो उसी जगह बैठती है जहाँ वहाँ जो जगह होती है टेम्परेचर कम होना चाहिए। जहाँ ज़्यादा टेम्परेचर होगा वहाँ आपकी मुर्गी नहीं बैठ सकती। अगर बैठ भी सकती है तो सारा दिन खड़ी होके अंडों के ऊपर बैठी रहेगी और वो खड़ी होगी, अंडों के ऊपर बैठेगी नहीं। क्यों? उसको गर्मी जो होती है उसको लग जाती है और सारा दिन उसका जो चूंच होती है वो खुली होती है। वो इसलिए खड़ी होके और जो उसकी पंजों का पानी होता है वो उसका निकल जाता है। फिर मुर्गी क्या करती है, पंजे उसके बैठ जाते हैं ज़मीन पे। अगर ज़मीन पे पंजे बैठ जाते हैं तो मुर्गी जो होती है चरने फिरने के काबिल नहीं होती, वो चल नहीं सकती, वो घूम नहीं सकती, वो और मुर्गी वो दाना नहीं खा सकती, क्योंकि एक जगह बैठी होती है। अब बात करेंगे आप कितने महीनों तक मुर्गी को अंडों पे नहीं बिठा सकते। तीन महीने आप गर्मी के अंडों पे मुर्गी को नहीं बिठा सकते। अगर बीच में आपके मौसम ठंडी हो जाए तो आप उसको बिठा सकते हैं। अगर धीरे धीरे आपके पास गर्मी होने लगे तो आप उसको बिल्कुल भी ना बिठाएं, क्योंकि मुर्गी भी आपकी ज़ाया हो जाएंगी और आपके जो अंडे रखे होते हैं मुर्गी के नीचे वो भी ज़ाया हो जाते हैं। तो और अब हम बात करेंगे गर्मी में कैसे बिठाई जाए मुर्गी अंडों पे। मिट्टी का खुड्डा आपके पास होना चाहिए और उसके अंदर आपको जो लूसन होता है, ठंडा होता है, वो अक्सर भैंस और गधे और बकरियां, ये चीज़ जो जो हमारे एनिमल्स होते हैं बड़े शौक़ से खाते हैं। तो उसी में क्या होता है, वो बिल्कुल ठंडा होता है। जिस जगह पे आप मुर्गी को बिठा रहे हो उसी जगह पे आप नीचे वो रख लें और उसको दिन में दो बार आप उसको स्प्रे करें पानी का, अंडे उठा के और उसको स्प्रे करें। स्प्रे करके फिर दोबारा आप अंडे उसके ऊपर रख लें और मुर्गी को बिठा दें, क्योंकि Garmiyon में पानी की नमी लाजमी होनी चाहिए। अगर आपके पास घर के अंदर बहुत सारे पौधे वगैरह लगे हुए हैं तो आप उनके नीचे रख सकते हो मुर्गी को, ताकि जो पौधे होते हैं वो अक्सर दिन को क्या करते हैं, वो ठंडी हवा निकालते हैं। और अगर आपके पास नीम का पौधा हो तो वो आपके लिए बिल्कुल बेहतरीन है। नीम के पौधे के नीचे आप अपनी मुर्गी को रखें, क्योंकि वो दिन के वक्त ठंडी हवा निकालती है, ये भी आपको पता होगा। तो मिलते हैं अगली videos में।